अमरता प्रीतम दा नौवल उर्मी की तो नूँ पता है वेद के में रचे गया इसन? रब ने जो कुझ इंसान दे कानच केया से, इंसान ने उस सुन के कंट कर लेया से एसे लिए वेदानू सुरुती आख देया हवावा ने जो कुझ मेरे कानच केया, मैं भी यो सुन के कंट कर लेया इसलिए इस रुती है, इवेद है वेद लफजदार थी ग्यान है, बहुत उच्छा ग्यान मैं भी जो जानियां, वो एक प्यानक ग्यान है वेद चार सांते किड़ा जीब इतफाक है कि मैं अपने ग्यान नुवी चो हिस्यां चो वांड सकदा तो अनू पताई होएगा, रिग्वेद चे सिर्फ देवतियां दी मैं माखी होई है माता पिता देवतियां तो हुन दे हान अपने बच्चे नू जदो अपने लहू मास चो जनम देंदे है चाती चो दुद देंदे है, थाली दी रूटी चो ग्राई देंदे है उनू पोटा पोटा करके पाल दे हो, बच्चे नू देवतियां तो गाटनी लगदे सो माता पिता दी सिफ्ट सलाच मैं अपनी उमर दे वैवर वी वरे जो कुछ सोचदा रहा, ओ मेरा रिग वेद है ते दूसरा यजुर वेद सी, ओदे च बलिदान दा ते यग हों दा वर्नन है मेरे वेद वेच वी यही बहुत वड़े बलिदान दी कता है विष्णू पुरांच कथा ओंदी है कि एक रिखी ने अपने एक चेले नूँए वेद पड़ाया सी फेर एक दिन रिखी दी लत मारी ता ओध अपने वा मर गया जिदे प्राष्चेत ले उने चेले आनू बुलाया ते ओना दी इसला पुछी कि होनो की करे ते जिस चेले नूँए वेद पड़ाया सी यो क्यान लगा वो इकल्ला ये इस वेद दे मंतरां सहारे उनू पाप तो मुक्त कर सकता है रिखी नू जापया कि उनू अभिमान हो गया है इसलिए उने हुकम कीता कि उस वेडे कय करके सारे मंतर तरती ते सुड़ देवे चेले ने हुकम अनुसार सारे मंतर सांग चूं बार उल्टा देते जो बाकी चेले आँ ते तर बणके तरती उते चोग वांग चुग लाए ए मेरा वेद उर्मी मर गई है किसे ने उनू लात मारी सी ते हुण मेरे इस वेद दे सारे मंतर तरती हो ते खिल रहे पाई हम खोरे पतानी कदों तितर बन के इना नू तरती हो चोग वांग चुगांगा फिर उना मंतरा नू पड़ांगा ते ओर इखी जेने उर्मी नू लत मार के मार दिता है पाप मुक्त हो जाएगा तीजा सामवेद सी चोथा धरववेद इना दे मंतर मंगल कारजां लही थी हवन वेले पड़े जान दे है उर्मी दे मंगल कारज वेले मैं जिनियां खुशियां चित्वियां सन उर्मी दे जिन्ने लाड चोल जिन्ने हासे ओ सारे मेरे सामवेद दे मंतर सन ते होनो दा हवन मैं सारी उमर करदा रवांगा मेरी च्छाती दे होके ते मिरी आखां दे अत्रू मेरे मंतर हन सारी उमर पड़दा रवांगा ए मेरा उर्मी वेद उर्मी हुने सी हुने है नी, मर्दीनू वेखलन्दा तक होरे, उदा मोई दमू एक अंत दा निश्चा दुआ दन्दा, पर इंज नी होया, उनू मोई नू किसे ने नहीं वेख्या, होर ता होर कनून ने भी नी वेख्या, कनून दे कागजां चो जियों दी है, पर मैंनू अ अखरां चो ओ दी आखां क्योनि चा आखदियां, ये अखर, अख्खावां चमक दे क्योनि, उत्ते ही कागजां उत्ते होगया है, सोचरिया उर्मी लेर नू आखदीयाय, पानी दी लेर नू, पानी दी तराउग नू, पुराने ग्रंत, जिन दना सागर करके हुन्-दा सी उना दी हर कांड़ दाना उर्मी हुंदा सी पाणी दी लेर पाणी चे मिल जांदी या उदा वजूद मुक जांदे पर उदी लाश कोई नी हुंदी मेरी उर्मी वी खोरे पाणी दी ये लेर सी अनन्त सागर चे रल गई उनो दा वजूद कोई नी रिया उदी लाश्वी कोई नी वेखो चार वेदां दी चार रंग हुन्दे हाल रिग वेदा रंग चिट्टा यजुर्द दा लाल साम दा पीला ते अथर वेदा सुर्मेजया काडा मेरे उर्मी वेद देवी चार रंग हन गोरी निच्छो उर्मी दी जिवानी दा रंग असलों चट्टा उधी मोद दा लहू वर गालाल उधी विचोडे दा पीला पूक तेस विचोडे दा कारण असलों काले रंग दा ए उर्मी वेद केनू सुनावां मैं रोज इनू अप्पी पढ़दा अप्पी सुनदा केंदे हन वेदानू सुनदा अधिकार शुद्रानू नहीं हुन्दा सिर्फ ब्रह्मन शत्री दे वैश वेदानू सुन साकते हैं मैंनू जित्तो तक वखाई देन दे सब शुद्री इसलिए सारे तर्मा कर्मा दे वालीत समाज दे निमा वड़े शुद्र हन इना नू मैं ए वेद नहीं सुन सकता पर इस सब कुछ की मैं अपनी च्छाती चपा के इस दुनिया तो चला जामागा ग्यान हमेशा किसे नू सौंप के जाना चाहिए ए ग्यान ए प्यानक ग्यान मैं किनू सौंपा तुसी कुछो लोग जिनानू मैं जानदा नहीं जे सची मुची अपने दिलां सदका ब्रामन खत्री जा वैशे हो तो तो नू ये वेद सुननदा अधिकार है सुनो ए जित्थे मैं खड़ा हां एक चुराया है इक रा इक नेखुवल जानदा जिदे उर्मी दिलाश रुड़ दी पई है इक रा तरती देख टोय वाल जानदा जिदे चुर्मी दिलाश दब्भी होई है इक रा इक चिखा वाल जानदा जिदी अगविच उर्मी दिलाश सड़ दी पई है ते मैं जिमें चारी रा तुर्दा पयां चारे पास से अंता दी किसे नुए बो नहीं होंदी। मैं हार के इस देश ते कनून कोल के आ सी। सुने आ सी यो बो दा खुरावी सोंग लेंद। पर मैंनू वेख के उन्हें छेती नल नोटां दीक पोटली नक कगे रख लें। ते मैंनू हसके आखन लगा कि थे। बो ता किद रोमी नहीं होंदी मुहों कुछ भी नी बोल दे। नई, ए दंदल नहीं, ए मिर्गी है क्योंके दोहां पिणना दे मुँच चाग निकल रही है। कैंदे हांजेनू मिर्गी पेंदी हुए उन्हों एक नस्वार देनी चाही दिये। ये नस्वार आकदे दुद्द चु चौळानू पियोंके ते पी के बनाई दिये। साच वी अकवरगा कोडा हुंदे, उर्मी दियां गलना चिटे चौळां दियां कणियां वांगां। उन्हानू जे साच दे आकच पेंदी होलवां, ते उन्हादी नस्वार बनाके ये ना दोहां पिंदा दे नकच दे दे दे, तैना दी मिर्गी ज़रूर हाट जाएगी। इस साच है कि एक पिंदने उर्मी नू तिंगो जोरी डोली चपा के दुझे पिंद तक देता सी, उन्हें एक पिंदने उर्मी दे एक मां पड़ी, ते दुझे पिंदने दुझे पां पड़ी, ते उन्हों तुरू तुरू के मार देता, इना द मिटे गाल करां तो हो दे लगे लाने मेंनू इन ज though तक दिया है जवें मैं जिन्न ना पूतां दे गाल कर रहा है जवें उरमे कनु सिर्फ में ही कदे वेख्या होई हो और किसे ने कदे अक धी ना वेख्या होई सारियां गवाईयां मुक गईया हान सिर्फ एक गवाई इते पिंड दी स्कूल दे एक आगजांच पई हुई है जिते उर्मी नू दाखल क्रॉन लगयां लिखिया गया सी उर्मी उमर छे साल पिता दा नाम हरी चंद जिवें जो होया ते जो बीतिया हुण भी अखागे सामर तक है एक दिन पुछदा पिता जी राजा हरी चंद राजा हरी चंद सूरज वान्शदा अठाईम राजा सी न हाँ पिता जी आख देंदे हैं ते मंजीदी दौन कसन लग पेंदे हैं तुसी अपना ना राजा हरी चंद ना ते रख्या सी न मैं फिर आख दा पिता जी उत्तर नहीं देंदे मेरी जीब नोई को वाल जया पैजान दा पर फिर भी आख दा राजा हरी चंद सात्वादी सी, तुसी पावें फेर कदी साच ना बोलना पर इकवरी साच दास देऊ, उर्मी कित्थे है, पिता जी मंजी दी दौन वेड़े जोर नाल खिच देया के दौन टोट जन दीया, मा मुडे उतेक गंडरी वांग बैठी हुई है, पिंडदा हकेम ओधी रेड़ दी हड्डी उते रोज लेप करदा है, आखदा है उनू कदे टिली मंजी तेना स्वाना, एसे लिए पिता जी रोज ओधी मंजी कास देया है, पिता जी मंजी दी दौन नू गंड मारन लाग देया है, ता मुडे उत्ते पई हुई गंडरी होली जी व्याण पौन लाग पेंदी है, हाया निती ये केडा टुट्टी नू गंडे, गंडड़ी आखांगा, मा हुंदी ता उच्ची उच्ची व्याण ना पांदी, सोचदा उर्मी जेक सोनी सजाधी कुडी ना हुंदी, एक मंजी दी खोरी दौन हुंदी ता उन उधी उमरनू गंड प्याजान दी, फिर कम्रेदा आला मेरे वल तक दै, तेमें कम्रेदी आले वल, ओधी वी छाती विच्चों के सेंज रुग पार लेया, जमें मेरी छाती विच्चों, ओथे आले विच एक तस्वीर हुंदी सी, मेरी ते उर्मी दी, ते एक वारी पिता जी सानू दौन प्यान प्रावांदी ओथे मेले विच, साधे दू हां प्यान प्रावांदी तस्वीर लुहाई सी, पर आजो तस्वीर हो थे कोई नी, में तियो वाडा दो मेरालके पुछ देया, पिता जी ओ तस्वीर कित्थे चलीगी, तू की करनी हैं तस्वीर? पिता जी गुसेच दौन फे टुट जाएगी आखदाओ दी को तर निशानी सी पिता जी खेज के बोल दे निशानी उन सिर्मार नी मैं टीठांदे तराणा आखदा तो अनूने इसी चाहिए दी ना रखदे मैंनू दे दन दे मैं शेर वले कमरेच लालें द गर्क जाए तेरा शेर पिता जी दा सारा पिंडा खोरी दोनवां कसे आ जान दे ते शायद उनना दे अपने इपिंडे दियाँ छिल तरा उनना दे हथांच खुब जान दियाँ वो हथांदा नू मल दे जाए मेरे वल वेख दियाँ जान दा मैं शेर च कमरा लेके जदो कॉलेच पढ़न लगा सी ता उर्मी न गो पढ़ लेन दें, ते हो शेहर जाके अगो पढ़नली कॉलेश चा दाखल हो गईसी। ते असी पैन प्रादों में शेहर चा कमरा लेकी रेन देसी। निशानी तो याद हॉंदा के उर्मी जे जियों दी हुंदी। सिर्फ तिन चार मीने हो जियों दी। तोदा बच्चा भी एक निशान नी हुन्दा पिता जी मन्जी होते खेस वचा के गंडरी जी बणी मानू मुड़े उत्तो चुक्के मन्जी ते पादन दे है ते फिर हाथ तो के तिन्ना थालियां चुरोटी पादन दे है रुसोईदे फट्टे उते कैंदियां चार थालियां हमेशा नालो नालतर यां हुन्दियां हान। माँ हमेशा एनानू कूच कूच के लिश्कोंदी हुन्दी सी। एक केंगरियां वालियां थालियां असलो नमेनु मुने दियांसी। इक वारीक मेले चुखरी दियांसी। माँ हमेशा इनानू फट्टे उते लिश्का के तर दी आख दी हुन्देसी। आ थालि मेरी उर्मी दी। आप उर्मी दे वीरे दी ते आ मेरी ते आ तोड़े बाप्पुजी दी उस दिन पिता जी ने फट्टे उत्तो जो दो तिन थालीया लाईया ते मेरे मुँँ चान चक निकल गया ओ थाली उर्मी दी पिता जी ने करोधी अखा नल तके आता पता नी मैं नूँ के थाली नू मैं मुँँ ते आन रूटी दीक ग्रै तोड़ी दाल दी कॉल्ली च डोबी ते मुँँ च पाले दाल तो अंखी होई सी परसी ते निचिप चाब तो अंखी दाल नल रूटी खान लाग पई ये चुराया पता नी के होजा चुराया है मैं जिते जाना ये मेरी नाल जन्द है मेरी पैरा नल वड़ेया जन्द है हर थाएदे विच्चों उही चार रा पाट दे हन एक जो अन्य खुब वल जन्द है जिदे चुर्मी दी लाश पही हुई है दुज्जा जो एक नदी वल जन्द है जिदे चुर्मी दी लाश रुड़दी पही है तीज्जा जो तरती देख टोय वल जन्द है जिते चुर्मी दी लाश दब्बी हुई है ती चोथा जो एक जिखावाल जांदा है जिदी आग्विच उर्मी दी लाज सड़ दी पई है। जिखावाल जांदा है जिखावाल जांदा है। जांदा है जिखावाल जांदा है जिखावाल जांदा है। फिर लहू ओदे हथां उते सुक गया हुएगा। उन्ही हाथ तो ले होणगे पर कुझता मुसामांच लंग के उतियां तलियांच रह गया हुएगा। वो हमेशा उते तलियांच रहेगा। तलियांच सुक जाएगा पर कदे शाय दो दियांखाँ चत्रू भी आउंदे होणगे। कदे अद्धी रात नू ते तलियांच जम्या हुए लहू फिर गिल्ला हो जांदा हुएगा। शैद रंग गिल्ला हो जांदा है लहू गिल्ला नहीं हुँदा। कम्रे दा पीड़या होया भूहा खोलके वो एक प्रेत जया अंदर आ गया। ओही जिनू उर्मी ने प्यार कीता सी। सिर्दे वाल जुलूटियां बणे हुए। ओही एक लोई दी बुकल मारी मेरी कम्रेच गाड़े ही जे हने रेवा अंखलो गया। हने रानी टोट दा सिर्फ चुप टोट दिया पोच दा कदों आया पिंडों। आज जी कुछ पता लगा। मैं सेर्फ एर दन्ना। ओहने रेदा एक टेर जिया पहला उर्मी वली सक्णी मन्जीनू तकदा रहन दाया फिर मन्जी उत्ते बै जान दाया। उर्मी दी मन्जी उत्तों एक आवाज हों दिया। लोग केंदेने इश्क ते मुष्क चुप आया ने चुप दे। ए अद्धा साच्चे अद्धा चूट इश्क नहीं चुप या पर मुष्क चुप गई। मैं की आखना सी कुछ नहीं आख दा। ओर्मी दी मन्जी तों ही वाज हों दिया वीर्वे। गौत्मी सिला सच मुच हों दिया। ये पानी चीनी डुब दी। राम चंदर जी जदो लंका गई सी तो गौत्मी सिला ते बैठके गई सी। मेरा प्यार भी गौत्मी सिला ये मैंनों जरूर पार ला देगा। मैं त्रबक जाना। ये उर्मी दी अवाज कित्थों आ गई। फिर एक डूंगा पेत पा जाना। उर्मी ने खोरे के होजया इस बंदे नुँ प्यार की ता के मरके भी उदी होंद एधी होंद चस्माई होई है। वो फेर राखता है जो कुझ सुने है उता ही है के उना को हाडे नल वड के नदी च रोड देती। सोच दा उर्मी ने खोरे आखरी वेड़े गौत मी सिलावली गल सोची होएगी तो उन्हों खोरे के हो जा रो आया होएगा एस कल जगुत्ते जिते गौत मी शिलावी पाने चे डुब जान दी है तू बोल दा नहीं उपुछ दा है मैं उर्मी नू आख्या सी के रामचंदर दा द्वापर यूग नहीं कल यूग जगौत मी शिलावी डुब जान दी है तैनू पता सी ओदा सका पे उन्हों हथी मार देगा उपुछ दा है आखद हाँ नहीं एनी सी पता हून रात नू नेंदर के में आउं दी है उफेर फोल या सी शायद कितों कोई सुराग लबे फोल सकदा तो ओदी नेंदर नू भी फोल के वेखदा पर मा कुछ भी नहीं आखदी जी दियां अंदरां टुकियां गईयां फिर पुछ दा है जो वेख्या सी आखदेता उ मास दी घंड जी मनजीते पही रहन दी है ना किसे व कोई उगल आखदा सी तु कनून नी तो और ते उदा कुछ नहीं लगदा मेरे वलो ता तफ्तीश दी अरजी भी नहीं मनजूर हो सकदी कुटे ने उद्रों माल खदा होया है सोच दा की कुटे सिरुप माल नू खान वले हुंदे है खवान वले मान दी हत्थांच सोने दे मोटे मोटे कड़े हमेशा पहे रहंदे सी एछ वारी पिंड गया तो दी हत्थांच कुछ नी सी जान गया यहून जरूर थाने दार दी बोटी दी हत्थांच ओणगे सोने कड़े उर्मी धी हत्थांच भी हुंदे सान पर पिषले वरे जदो दो छुट ओन चुटियाँَ पर आया तन कानू हत्तां चपाया सी। जिस दिन तो उर्मी ने मेरे नल दिल फोले आ सी। उस दिन तो मैं हासके उस बंदे दा ना गौतम तर आ सी। इसाड़े पेंड़ दा सी। मेरा जानेयां पछाणेयां पर उदो मैं बहुत छोटा सी। मैंनू उर्मी दे मांदी आ सी। सोचया सी मननू मार लांगी। वो जाने मेरे प्यो चाचे दी गल रह जाए। पर मैंनू की पता सी के मन नहीं मारया जाना। गौतम शैर्च पढदा सी। फिर पढ़के शैर्ची रह गया सी। पेंड़ नी सी मुड़िया। उर्मी जदों सार यां दी मिन्नत मोहता जी करके शैर्च पढ़न आ गई। मैंनू वो दों नी सी पता कि उस सर्फ गौतम दे पिछे शैर आई सी। फिर मैं कदी हास की आखदा हुंदा सा उर्मी है। जी तेरा कुछ लगदा तेनू अपने नाली की निया ला जानदा ता फेर राच सुमुंदर होंदा है न। उर पाचनेशी शाक दी। मैं सारा समुंदर रिड़के तैनू लब लेना सी। अचानक मेरे मुह निकलेया गौतम। गौतम दे मुड्यां उत्ते लै हुई लोई लूंकंडेया वांकलो गई। उन्हें मेरे वलेंज तक्या जबे मैं उर्मीनू लबण दा कुई राधसन लग गकी पता उन्हा मारी न होवे के ते छुपा चड़ी होवे जा तेरे ते मेरे तो चोरी उन्हों जोरी कीनिया बेज दता होवे। खोरे लम्या दुखा वेले आसां भी परचावे वांग लम्या हो जान दिया। गौतम नू एक कड़ी एपू लगया के उर्मी कोडो दा छे सातमी न्यादा बच्चा सी। एस हालच चो उन्हों किसी होर मर्द कूल के में पेज साक दे सी। मैं आनू एचेता कराया ता लोई दी अपनी बुकल वेची हो जिमें डुब गया सी। मैं सोचदा प्या सी मेरी संग च मेरी आवाज को चाड़ गी। असा ता आख्या सी। असी उन्हों सुमुंदर रिडक के लब लवांगे पर आख्या गौतम ने सी। पर यो लंबा उन्हों कल्ले नू नहीं सी। इस सब तो वड़ा मेरा उलंबा मेरे नाल सी। उर्मीनू गौतम देकार मैं अपने हत्ती इन तो रहा सी। सोचिया सी मेरा वास्ता मेरी पैन दी खुशी नाल है। लोड पई तो प्यो दे गुसे नल निबढ लवांगा। उवेला ही नाया। ते सारी कहानी निबढ गई। मेरा प्यो मेरे यां रगानू पछान दा सी। पर मेरे कोड़ों यो दियां रगाना पछानियां देगा। गौतम जदों उस दिन डुब दे सू ओधा बप। ओधे नाल कोई हो रवीक बंदा सी। मैकार ने सी। अजे चंगा चानन सी। जिस वेले ओध दो जणे दो कोडियां उते आये। ओधी हवाल स्टूट दे बैसान। ए गौतम नोधी एक ग्वांडन ने दसे आ सी। जो स्वेले उर्मी दे कोड बैठी होए सुने आसी क्यों दा बपू आया। फिरोनी उर्मी नू बपू दे नाल जान दियां तक्के आसी। ते दुजी कोडी बढ़ा अंदर नी सी आया। गली तो बार खलो तारे आसी। उ पता नी कौन सी। मैं फेर भी गल्दा थोर नी सी पाया। आख्या ता आख्या सी तांकी होया। जे बपू आप आया असी ता कादा खत्रा पता नहीं की होन वाला है। गौतम नू कोई तरवास नहीं सी। आख्या सी शेहर चाकियों तैनू ना मिलिया। मेरे भी पिच्छों कंडी ले गया। ओ भी कोडी होते। असी सारे ज़तों पेंड जान दे ता गड़ी ते जान देया। उचे चा कोडी थी क्यों आया। फिर नाली खोर बंदा। मैंनू भी केर पई सी। असी दो में राद दी गटी पेंड चले गया सी। स्वेरे जो दो मैं कार पहुंचेया था बापू सुत्ता पया सी। ओ भी किते नहीं सी। पुछ पुछ हा रहा पर बापू उनने को गल फड़ी सी। उननू कुछ पता ने। उस दिन मा उत्थे नहीं सी। नाली पेंड अपने प्रादी खबर लेन गई सी। पसार विच कोडी बजजी होई सी। मैं किना चिर कोडी दे कोल जाके खलोता रहा। वेक सकदा सी। उईक लंबा पेंडा मार की हम भी उनने है नहीं ताके से होर नालू दलगी होएगी। गन्नू की पता है। चाती चो हूँ कुठी सी। जे सामने प्यो ना हुन्दा उधी था में कोई होर हुन्दा। फिर मैं ते गौतम ने जमें सारा पेंड फोल चड़्या होगी। पेंड दे टोई टिब्बे खो नालिय पासे ते वकदी नदी दा भरेत्ता उधी परली उजाड साड़े पिंडों बारले कमेनाज कुसर मुसर सी के रातनू नदी दे कंडे कोई जने कोडियां ते आये सी। नदी दे पारों राती चीकां सुने इंदियां सी। अन्ने खू कोड कोडियां किना चिर्कलो तियां र इनिया तो बहुत सारा रुपया उदे पेंडो दे पेवन वपड़े आसी। उना दे कर्दिग्गा रिजीयां सन। ते थानेंच बोत लांखुलीयां सन। दोहां पिंडानू मिर्गी पे गई है। बोल दे कुछ ने पर दोहां दी हाथ पेर अकड़े हुए हान। मुहां चुण चग वगदी पेई है। अकदी नस्वार कोडे अकवरगा साच एस अकदा बुटा केडी तरती ते बिज्जां। तरती हे था कोई ने। तरती ता सारी उना बैक राले। जिना दे हाथ चो रो रीततां दी डांग सी। सामने उर्मी दी मन्जी उत्ते ओई खने रेदा टेर जिया पिया होया सी। ते कदी अखां खोल के अचान केंज वेखता सी जिमें मुड़ नेरिच बढ़ दे हुँ। चोथे दिन खबर सुनी गौतम नू युनिवस्टी तो खोज पत्तर लिखनली वुजीफा मिल गया। जदों दी उर्मी नहीं सी रही। मेरे प्यार गौतम देकार दी गड़ी वेखके जिमें पिंडे नालू ले जान दे सी। एसली कदी फेर ओ गड़ी नहीं सी गौतम आपी हने रेवांग फैल दा कदी मेरे कमरे चाजान दा पर खबर सुनी ता सोचया ओधा मेरा दुख बंडेया होया नहीं सी एसली मैं पैरा नू को सीड़ दा जया ओधे कारवल चल पे। अजवी कंब कंब पैंदा हा जिवें गौतम नू वेखया सी। उ जमेन उत ते डोल चौकडी मार के ते पूरी आखां खोल के बैठेया होया सी। कमरे दा पर दा चुक के मैं उधे कुल जाखलोता ता भी उने मेरे वल नहीं तक या। मैं आवाज देती मुड़ा हलाया पर उने ना मेरे वल तक या ना खाचम किया। उ जवें सुन पत्थर बैठा हो उधे होट फरके कुछ भी नजर नहीं आउंदा वो पता नहीं कित थी है। कौन मैं त्रबक के पिछे है। उर्मी होर कौन वजेवी सामनी कंद वल वेखी जा रहे है सी। जिवें उर्मी ने उस कंद विचो निकल के आ जाना हुए। एक कंदी तह हैं जिदे पार से कुछ नहीं वेख सक दे। यह पता नहीं कि होजी कंद सा ढियां खांगे उसर गई है। मेरे मुहों निकले आ ते मैं उत्थी होदे को पैरां पार बै गया। उन्हें एक हौके ना लखा मीटी हैं ते फिर खोली है। एस वारी हो मेरे वल तक गया। मेरे मत्थे चो एक कंबणी उठके मेरे पैरां तक चली गी। उधी आखांच लहू वर गयां लालता रियां पगयां हुए असान। तेरी आखा नू की हो गया। मैं का बरके उधी आखांदे चपरा नू छोया। ए ये कुछ नहीं। जे ओ किते दिस पवे ओ मुस्करा जे पया। मैंनू लगा जे ओ रो पेंदा ता उधी रोन नू चलना सौखा सी पर इस मुस्कराहट नू चलना बहुत अखा सी। किते जिओंदी हुंदी देशना पेंदी मैं हर रास के किया। उच्छे ती नल बोलिया। पर एदा भी की सुबूत है कि उधी नहीं। सुबूत ता कोई नहीं मैं आख्या पर नाली आख्या जे किते हुंदी पामे किस हाल चुंदी कोई खबर जरूर देंदी आखर किसे तरह कोई खात जान सुने या कुछ ता हुंदा। ओ खोरे किते बड़ी मजबूर हुए की पता उनू किसे कोठडी चड़क्या हुए जग की पता किसे होर देश्च पेज जे किसमत होई ता मेरे मन नूँ उदे वरगी आस नहीं सी बजरी मिले पामे कि पर आज जांकाल नजर जरूर आएगी। उन्हें कुछ एड़े विश्वास नाल किया कि मैं उदे मुड़ें चटका जया दे कि काड़ी नल पुछया कुछ पता लगया। पता कि थे लगना ह उन्हें नांच सिर्फ फेरिया ता मैंनो ओधियां सार यां गलाइंज अजोड जीयां लगियां जापयां उदी सोच दा तवाजन थां तो हिल्दा प्यासी। अज दूसरी राते बस कल तीसरी हो जाएगी। तिन्ना रातां दे अंदर अंदर उन्हें मैंनो जरूर नजरी आजाने हैं। उन्हें आख्या ता मैं अपना मत्था फड़ लेया, मुह मसा निकलेया, गौतम वो बोलेया नहीं। मैं ही किन्ने चेर पे चुमाग सकया। तू शायद कल रात भी शुता नहीं। वेख तेरी आख़्ां किस तरह हो गई या नहीं। तू रबदा वास्ते सो कौन दी कोशिश कर। सौँ जावांगा तो वखाई के में देवेगी। ओ हस जी हा प्या। ते कैन लगाओ जिस हाल भी है मैंनू आजजां कल जरूर देश पाएगी। जी उदे पैरांच रसियां भी बनियां होनगी हैं ता वी मैंनू एवी पता लग जाएगा क्यों कित् देख सकना। किस तरह मैं उठ दें उठ दें बुचयां। मैं एक सुर्मा बनाया हैं बड़ी मुश्कल नाक। वे खुस कटोरी चा जिवी किना सारा प्या हुए हैं। तुवे मेरे वांगू अखांच पाल हैं। तुवे थे बैजां। उन्हें मेरा हाथ उठ देदा हाथ फाल लेया। उन्हें मेरा उठ देदा हाथ फाल लेया। जिदर उन्हें इशारा केता सी मैं उद्दर वेख्या। एक कटोरी पई सी। मैं हत्थांच फड़ी उदेच कुछ लाल चिया गिला रंग सी। सुर्मा इलाल सुर्मा। पर सुर्मा पाणना लोग किस तरह दिखा देगी। मैं आखता प्यासी के कटोरी नू सुंग के वेख्या, कटोरी चो बो आई। यह खंच पालेगी। तद दुनिया पर तुसी जित्थे जो वेख्णा चाए वेख्याई दे जान दे। सुर्मी जित्थे भी होएगी पामे सुवंदरों पार ही होए। उजरूर पर सुर्मा काड़ा होंद है, लाल नहीं, इस सदार बजार वळा सुर्मा नहीं, ते तैनू की नहीं देता है, किसे नहीं, मैं आप बढ़ाया है, एदा नुस्खा मैनू एक साधू नहीं देता है, ओई रब्बा, मेरे मुह निकलिया, ते मैनू जापया जमी उर्मी आज दूजी बार मर्दी पई सी, बड़ी संभली यवास नल पुच्छा, अच्छा दासे सुर्मा के में बढ़ाया सी, ओकाडी नल पुच्छन लगा, तू पाएंगा, हाँ, मैं सिर्ह लाके आखिया, ओ सुर्मुचू लैंडली उठान लगा, तो मैं उठ देनू मुड के बढ पहले मैंनु एदा नुस्खा दास, तू एमें फिर बनाएंगा, बड़ा उखा बन दे, यू पाला है, वो अपनी तुन्च अखी जा रहा सी, अच्छा है, यू पाल वांगा, पर पहलो दासता दे कि कि में बनाई दे, मैं उनू संभल के आखिया, जन्ना कू संभल के आख जा सकता से, ये, ये अकदी जड़ नू पेड़ दे लहूच पी के कजल जय बना लई दे, उन्हें जियों ही आख्या मेरा रोन निकल गया, आखना चौन्दा सी, अक, अकदी जड़, अक ता उर्मीदी मौत दा साच्चे, जो असा चबले आ, साच्चे तो वो डाक होर कोई नहीं होंदा, पर मेरा कुछ भी आख्या उन्हों नहीं सी सुनदा पिया, इह हूँ आख्या के मैं होने होंदा, ते बजार जाके नींदर दीक गोडी ते एक गलास चाल लेया, किसे तरह उन्हों गोडी खुआई, चाप याई, ते मैं बार आके सड़कां उते इन्ज तु स्टेशन वल चला गया, पिछले दिना तो कई बार मलो मली मेरे पैर स्टेशन वल चले जान्दे से, अखा आगे अपनी किसी तमन्ना दा चित्वया चोड़ा अब खलोंदा सी, कि उर्मी गड़ी देक डबे चो उतर दी पई है, कि ना चिर स्टेशन दे प्लेट फार्म ते जियों दी होन दा अजया पुलावा पादें दी, इक पलो दी मौत नू विसार लेंदा, इहो कामबदा पलेखा खानली, शायद मैं कई बार स्टेशन ते जान्दा सी, उस देन भी इंजी गया सी, पर उक्का पता ने के क्यों मैं पिंड जानवली गड़ी ते चड़ गया, रात छंडी सी, कोड एक कंबल तक भी नई सी, पर एक गुठे, अपने हड़ानू अपने हड़ांच भी लेटके बैठा रहा, पतानी केडे वेले नेंदर जी प्यागी, खोरे सोचांची केते डुंगा ले गया सी, जा प्या, अपनी मन जी उत्ते बहुत निगार जाईच प्या होया, सब को जोमें सी, जिमें हुंदा सी, उर्मी मेरी रजाईनू पासेवलों मोड़दी, बिजली दा लेंप बुजाओंदी पैसी, सौंग या सा, पतानी केन ना चेर, अचानक किनी या अवाज़ांदे एक रोला पैया, ते रोले नालबें जाग पैया, स्वेर हो मेरी मंजी कुल आके मैनू रजाई दित्ती सी, पर सुपने वली रजाई, इथे गड़ी च सची मुची मेरी कुल किसे तरा आगी, गड़ी दे डबेच उर्मी किते वी नई सी, साच ते चूट जिमें पाणी च पाणी वांग रले सी, वाख ने सी हुंदे, मेरे असलो नाल मेरे सामने बैठा, एक बुड़ा आदमी बड़ी चंगे जे मून अल मेरे वल तक के कैन लगा, तू केड़े था जाना है पुतरा, तेरा स्टेशन ता नहीं लांग गया, मंच कुछ छी लिया गया, कैन लगा सी, उर्मी केड़े स्टेशन ते उतर गई, उतरना ता मैं भी पर मूँ मीट लिया, क्लोती गड़ी चो बार वल वेख्या, स्टेशन दा नाम पड़े आती आख्या, अगले स्टेशन ते उतरांगा, अचानक ख्याल आया, कि रजाई जरूर एस, एसे आदमी ने मेरे ते दित्ती होईगी, मैं हरान जयाओ दे वल तक के, ए रजाई की हो कार दे, कि उत्ती हर्थां उर्मी, अगला स्टेशन ओना सी आगया, मैं रजाई मोडी ता हाथ नल होली जी उस आदमी दी बान छोई, ए योई, एक पल्प लेखा खान ली, कि मैं हाथ नल उर्मी दी बान छोई सी, सारी होश, सारी हवाश ठीकान, हक्कीक्तां दी पुलाव हम इजे मैं एक लीक खिट सकता हाँ, तानुवार।